Hello student, today I am going to teach Genome Secondary Student with the subject of Pediatrics and topic is the Child Act. So shall I start the topic, the Child Act. So, बच्चे, स्टार्ट करते हैं, the Child Act. Child Act मतलब बच्चो के नियम. The Children Act of 1960, amended in 1977. जो Child Act है, यह कब बनाया गया था, जो Children के कॉर्डिंग जो Act थे, वो कब बनाया गया थे? 1960 में बनाया गया थे. मतलब, 1960 में यह स्टार्ट हुआ था, Act बनाया गया था, लेकि इसका amended मतलब संसोधन. इसका संसोधन कब हुआ? 1977 में हुआ. मतलब, जो Children Act है, वो 1960 में स्टार्ट हुआ था, लेकिन उसका संसोधन होके, वो दोबारा कभी स्टार्ट हुआ? 1977 में. मतलब, जो लोग होते हैं, जो मतलब, Care Providers होते हैं, वो क्या क्या करते हैं, इस आक्ट के अंदर क्या क्या आता है? सबसे पहले, Provides for Care, इसमें क्या करते हैं, बच्चों को क्या करते हैं, देखभाल करते हैं, बच्चों को देखभाल की जाती हैं, इसके Related. Maintenance, Welfare, Training, इसमें क्या है? जो बच्चे हैं, उनको Train किया जाता है, उनको Train, उनको Train देखभाल की जाती है. इसमें क्या होता है जो बच्चे होते हैं उनको सिच्छा पडान की जाती है एजुकेशन दिया जाता है रिहाबिलेटेशन मतलब उनको पुनरवास के लिए भीज़ा जाता है और साथ में क्या होता है उन बच्चों को हुटा है। भेजा जाता है, मतलब उन्हें दोबारा से कैसे रहना है और उन्हें कैसे सारी चीजे प्रवाइट करानी है, ये चीजे देखी जाती है, मतलब इस एक्ट के दौरा ये सारी चीजे बच्चों को देखी जाती है, मतलब बच्चों के लिए देखी जाती है और बच्चों को प दिया जाता है साथ में जो डेलेगेंट चिल्डरन होते हैं उनको एजुकेशन और रिहाबिलिटेशन भी दिया जाता है रिहाबिलिटेट किया जाता है साथ में उनको क्या करते हैं एजुकेशन भी देते हैं एजुकेशन मतलब सुच्छा रिहाबिलिटेशन मतलब पुनर् उसके बाद कुछ चैटेगरी हैं कुछ चैटेगरी जैसे कि डाटेगरी जिनके अंदर में जो बच्चे वो आते हैं जैसे की सबसे पहले हैं नगलेक्टेड चाल्ड इसमें आते हैं तो means a children, who is means a child, मतलब means एक बच्चा है, जो क्या है, हूँ मतलब है, कौन है, वो बच्चे आते हैं, मतलब नहीं सहाय बच्चे आते हैं, वो बच्चे आते हैं, जैसे सबसे पहले क्या है, is found begging, उन्नों को देखा जाता है कि वो भीग मांगते, जो भीग मांगने वाले आइल एक्ट के अंतरगत रखा जाता है, दूसरा is without any home, वो बच्चे जिनके पास क्या घर नहीं होता है, जिनके पास home नहीं होते हैं, घर नहीं होते हैं, तीसरा क्या है, is a desituate or an orphan, desituate का मतलब होता है निशहाय और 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 तो वो बच्चे आते हैं, जो निशह मतलब वेश्याले, वो बच्चे इसके अंतरगत आते हैं, जो बच्चे वेश्याले वगेरा में रहते हैं, जो वो बच्चे होते हैं, उनको सिच्छा नहीं प्रदान की जाती है, अच्छे से उनको सिच्छा एजुकेशन वगेरा नहीं दी जाती है, तो वो बच्चे इसक एक्सपोज मतलब उनको दिखाना डैंजर मतलब खत्रे में तो वह बच्चे आते हैं जिनके जिनका नैतिक जिनका मॉरल जो होता है वह किसके संपर्क में होता है मतलब बहुत सारे बच्चे होते हैं चोटे से बच्चों में वह क्राइम करना स्टार्ट कर देते हैं उनको उनको मोरल नहीं होती उनकी नातिकता उनको नहीं सिखाई जाती उनको एजुकेशन नहीं प्रवाइट की जाती है तो ऐसे जो बच्चे होते हैं उनका जो मोरल होता उनको, फोकस किया जाता है, दूसरा है without any homes, उनके पास कोई घार नहीं होता है, तीसरा है desituate orphan, जो बच्चे क्या होते हैं, निशहाएं होते हैं और अनाथ होते हैं, लिफ से न ब्रोथल, जो ब्रोथल मतलब वेश्याल है, जो वेश्याल हैं वगैरा में रहते हैं, और next exposed to moral danger और जिनका नायतिक जो होता है वो खत्रे में होता है जो उनका नायतिकता जो होती है वो खत्रे के संपर्क में होती है तो उन बच्चों को child act के अंतरगत रखा जाता है उसके बाद कुछ services हैं जो provides की जाती हैं ऐसे बच्चों को यासे जो बच्चे होते हैं such neglected child वगेरा होते हैं जिनको कुछ services हैं जो help वगेरा हैं उनको प्रवाइट की जाती है जैसे सबसे पहले such neglected children can be taken charge of by the police probation officer और superintendent of observation such neglected children मतलब जो नजरंदास किये हुए बच्चे होते हैं can be taken charge of by the police ऐसे बच्चों को क्या करता है जो भी प्रोबेशन आफिसर का मतलब होता है परिविच्छा धिकारी जो परिविच्छा धिकारी होती है उनके अंडर में रखते हैं या फिर superintendent of observation home या भी जो superintendent मतलब अधिक्छक जो observation home के जो home जहां पर लोग रखे जाते हैं जो जहां घर पर रखे जाते हैं वो जो observation मतलब जो उनको देखते हैं जो उनका देखबाल करते हैं जो उनको पर नजर रखते हैं superintendent वगेरा उन सारे लोग क्या करते हैं उन बच्चों का चार्ज लेते हैं जो हमने पीछे बताया कौन को नेगलेटर चिल्टर उते हैं उनको उन बच्चों को चार्ज होता है वह पुलिस ले लेती जहांकि वह बच्चा रहने वाले होते हैं अगरेशं सध्वर्क स्थिति हुआ को सदस्ले sir बच्चों एपसर होता है और रखा अप्जर्वेशन की यें और रखते आसे बच्चों को लोग अडांप्ट कर लेते हैं अडॉप्टें को ऊग लेते हैं तो यहीं सारे बच्चे होता है जिन कुछ ऐसे बच्चे होते हैं उन्हें जुवलाइन कोर्ट में रखा जाता है मतलब क्राइम के कोर्ट वगरा में रखा जाता है अगर उन्हें क्राइम वगरा की है तो उन्हें सुधारने के लिए उन्हें 24 घंटे क्या करते हैं कोर्ट वगरा में रखते हैं ऐसे बच्चों को जो मतलब क्या होते हैं, बिल्कुल किसी की बात नहीं मानते हैं, बहुत जादा जिद्धी होते हैं, तो ऐसे बच्चों को क्या करते हैं, इसमें रखा जाता है, जो ब्लाइन कोट में रखते हैं, 24 घंटे के लिए रखते हैं, उसके बार नेक्स से बच्चों, any child needing care, अगर तो बच्चे होते हैं, जो ऐसे बच्चे होते हैं, जो नेक्डेक्टर चिल्डरेन होते हैं, तो उनको क्या करते हैं, जो जरूरत होती है, उन्हें care provide की जाती है, protection and treatment, अगर जिन बच्चों को सुरच्छा की जरूरत होती है, देख भाल, इलाज की जरूरत होती है, उनको भ प्रगत उन्हें केयर और उन्हें प्रोटेक्शन और उन्हें ट्रीटमेंट दिया जाता है तो बच्चों हमने क्या पढ़ा यह जो चिल्डरन एक्ट है वो चलाया गया था उसका संसोधन कब हुआ था उन्हें सारे बच्चों को क्रेया प्रॉइट की जाती है उन्हें वेलपेर ट्रेणिंग में इस पक रखार दाता है पुलिस के दवारा की जाती हैं और जो बत्चे प्छोब करते हैं करते हैं इंदर क्विशां और फिट्रियस कर शाल करते हैं तो बच्चो यह था आज का टॉपिक, चाइल्ड एक्ट, अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो आप हमसे क्लियर कर सकते हैं, थैंक यू सो मच